वेलकम फ्रेंड नमस्कार में डॉक्टर अप्रदीक माराव सबी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ भाईयों काफी सारे लोगों के सरीर में आयोडीन की कमी हो जाती है जिससे वो काफी परेशान हो जाते लेकिन काफी सारे लोगाँ को यह है पता नहीं होता है कि इस सरीर में आयोडीन की कमीके हो जाने पर क्या लचनाते जिसकी वज़े से काफी सारे लोग अपनी वक्त पर सही जांचों को करा कर अपना सही इलाज नहीं करा पाते हैं जिसकी वज़ेसे लंबे समय तब उनके शरीर में आयोडीन की कमी के बने रहने के कारण उनको काफी सारी बीमारियां हो जाती हैं जिससे वो काफी परेशान हो जाते हैं तो भाहियो आज मैं आपको बताऊंगा कि इस सरीर में आयोडिन की कमी के हो जाने पर क्या लच्छना से तो इस विशे में पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माद्धम से दूँगा तो भाहियो इस वीडियो को आगे जरूर शेयर करें बजन का बढ़ जाना हो जाना बालों का जणना या कम हो जाना रिदय की गती का धीमा हो जाना ठंड का लगना या दास का कमजोर हो जाना गरबबती महिला का शिशु मृत्त पैदा होना अनेमित हो जाना या मासिक धर्म में अधिक खून का आना कबजी का हो जाना हाई को धर्यज्यम थरेड का हो जाना ऑर भाईयो गरदन में सुजन का आ जाना गहेंगा रोग का हो जाना तो भाईयों, बाइयों सरिर में आयोडिन की कमी के हो जाने पर यहां सभी लचण आते हैं, तो भाईयों अगर आपको यहां लचण हैं, तो आप सही ड़क्टर के पास जाएं और फूरी जहांचें को कराकर अपना सही डॉक्टर से ही इलाज कराएं उल्टा सिधा इलाज बिल्कुल भी ना कराएं भाई योगर आम मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो भाई योगर आम मुझसे कमेंट करें मैं आपके हर कमेंट का जबाब चलूर दूँगा नमस्कार भाई